जय श्री कृष्ण, राधे राधे। मित्रों, आज का वीडियो बहुत ही खास है। आज इस वीडियो को अपने स्वास्थ्य के लिए पूरा जरूर देखें और यदि यह वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करना न भूलें। मित्रों, अगर हम एक गुब्बारे में ज्यादा हवा भर देते हैं तो वह फूट जाता है। एक तालाब में ज्यादा पानी भरने से उसका बांध टूट जाता है, जबकि गुब्बारे में हवा भरना भी जरूरी है और तालाब में पानी रहना भी। इसी तरह से हमारे पेट में गैस का बनना भी जरूरी है, लेकिन जब यह बहुत ज्यादा बनने लगती है तो यह हमारे लिए बहुत सारी परेशानियां खड़ी कर देती हैं। मित्रों, पेट में गैस बनना, पेट में अपार बनना और पेट का फूलना, ये सब समस्याएं आम हैं, लेकिन कभी-कभी ये आम समस्याएं बहुत ही खतरनाक साबित हो जाती हैं। ऐसा नहीं है कि पेट में गैस सिर्फ उन्हीं लोगों को बनती है जो बहुत ज्यादा तला भुना खाते हैं या बहुत ज्यादा खाते हैं। कई बार बिना कुछ खाए भी आपके पेट में गैस की शिकायत हो सकती है। इसलिए मित्रों, अगर आपको गैस से छुटकारा पाना है और इससे होने वाली गंभीर बीमारियों से बचना है तो इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। आज की इस आयुर्वेदिक प्रसंग में मैं आपको चार बहुत ही महत्वपूर्ण चीजों के बारे में बताने वाला हूं जो आपके घर पर ही मिल जाएंगी और आपकी रसोई में ही उपलब्ध होंगी। ये सारी चीजें आपकी गैस की समस्या को जड़ से खत्म कर देंगी और साथ ही अन्य कई परेशानियों को भी दूर करेंगी। तो चलिए इस आयुर्वेदिक प्रसंग को शुरू करते हैं। एक समय की बात है, एक नगर में एक प्रसिद्ध आयुर्वेदिक आचार्य गुरु रहते थे। वे आयुर्वेद के बहुत बड़े झाता थे और उनकी प्रसिद्धि दूर दूर तक फैली हुई थी। एक दिन उनके पास एक युवक आया और कहने लगा, गुरुदेव, मैं अपने पेट को लेकर बहुत परेशान हूं। मेरा पेट हमेशा भारी रहता है, मुझे भूख नहीं लगती और हमेशा दर्द रहता है। इस दर्द की वजह से ना तो मेरा किसी काम में मन लगता है और मैं अधिकतर चिड़चिड़ा महसूस करता हूं। कृपा करके मुझे कुछ आसान उपाय बताइए जिससे मैं अपनी पेट की समस्या से छुटकारा पा सकूं। युवक की पूरी बात ध्यान से सुनने के बाद आचार्य गुरु ने उसे कहा, बेटा, घबराने की आवश्यकता नहीं है। तुम्हारी सभी समस्याओं का कारण पेट में गैस का बनना है। कई बार पेट में बहुत ज्यादा गैस इकट्ठी हो जाती है जिससे पेट फूल जाता है और आप परेशान हो जाते हैं। गैस आमतौर पर आंत में बनती है और छोटी आंत के जरिए बड़ी आंत में तेजी से फैलती है। गैस बनने का सबसे बड़ा कारण है अपच, जिससे आपका पाचन तंत्र बिगड़ जाता है। फिर आचार्य गुरु ने उस युवक को समझाते हुए कहा, पेट में गैस बनने के दो मुख्य कारण होते हैं। पहला कारण है कि जब हम खाना खाते हैं तो उसके साथ बहुत सारी हवा और पानी भी पेट में चला जाता है, जो वहां इकट्ठी होकर गैस का कारण बनती है। दूसरा कारण यह है कि जब हम भोजन करते हैं तो कभी-कभी हम ऐसा खाना खा लेते हैं जिससे पाचन क्रिया के दौरान बहुत सारी गैस बन जाती है। अगर यह गैस अधिक मात्रा में बनती है तो वह पेट में जमा होकर दर्द का कारण बन जाती है और असहजता पैदा करती है। तब आचार्य गुरु उस युवक से कहते हैं कि बेटा, अब जो मैं तुम्हें बताऊं उन बातों को ध्यान से सुनना। पहली बात यह है कि भोजन में कार्बोहाइड्रेट चीजों का सेवन कम करें। अत्यधिक कार्ब्स जैसे आलू, चावल, ब्रेड, मिठाई, पकोड़े, चिप्स, कोल्ड ड्रिंक आदि का सेवन करने से और फाइबर की कमी से कब्ज, अपच, पेट दर्द और गैस जैसी समस्याएं हो सकती हैं। इससे बचने के लिए भोजन में कार्बोहाइड्रेट और फाइबर का संतुलन बनाए रखें।
दूसरी बात, खाते समय पानी न पिएं। कुछ लोग खाते समय बहुत सारा पानी पीते हैं जो सेहत के लिए अच्छा नहीं है। इससे खाना ठीक से पचता नहीं है और पेट में गैस और गुदगुदी शुरू हो जाती है। तीसरी बात, कभी भी बासी भोजन न करें। बासी खाना या सड़क पर खुला बिकने वाला खाना फूड पॉइजनिंग का कारण बन सकता है। इस स्थिति में पेट में गैस बनने लगती है और गुदगुद की आवाज आती है। लूज मोशन शुरू हो जाते हैं और शौच के समय भी गैस निकलती है। इसलिए हमेशा ताजा भोजन करें। चौथी बात, हमेशा समय पर खाना खाएं और लंबे समय तक भूखा न रहें। सुबह भूखा रहना तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए। समय पर न खाने से या अत्यधिक भोजन करने से, तली भुनी और मसालेदार चीजें खाने से गैस और एसिडिटी की समस्या हो जाती है। ऐसे लोगों को पेट में गुदगुदी, डकार आदि की समस्याएं होने लगती हैं। आचार्य गुरु उस युवक से कहते हैं, बेटा, आपके पेट में गैस किसी भी कारण से बने, लेकिन आज मैं तुम्हें चार चीजों के बारे में बताऊंगा जो आपकी गैस की समस्या को पूरी तरह खत्म कर देंगी। पहली चीज जो गैस को खत्म करेगी और पाचन से संबंधित सभी समस्याओं को दूर करेगी, वह है अजवाइन। अजवाइन में थाइमोल नामक तत्व पाया जाता है जो पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है। जब हम अजवाइन का सेवन करते हैं तो यह पाचन प्रक्रिया को बेहतर बनाता है। तो यह थाइमोल हमारे पेट के अंदर जो पाचक रस होते हैं उनकी क्षमता को बढ़ा देता है, जिससे हमारा खाना जल्दी पचता है और गैस की समस्या खत्म हो जाती है। मित्रों, अजवाइन के बीज में फाइबर और पोटेशियम की मात्रा अधिक होती है, जो ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद करती है और दिल से जुड़ी समस्याओं को कम करती है। अजवाइन मेटाबॉलिज्म को बढ़ाने के साथ-साथ पाचन में सुधार करती है, जिससे वजन कम करने में सहायता मिलती है। अजवाइन में एंटीसेप्टिक और एंटीमाइक्रोबियल गुण होते हैं, जो सर्दी, खांसी और अन्य संक्रमणों को रोकने में मदद करते हैं। मित्रों, अजवाइन में एंटी फंगल गुण भी होते हैं, जो त्वचा के लिए लाभकारी होते हैं। इसका उपयोग त्वचा की समस्याओं जैसे मुंहासे, एक्जिमा और फंगल संक्रमण के इलाज के लिए किया जाता है। अजवाइन के बीज गठिया और जोड़ों के दर्द जैसी बीमारियों में भी सहायक होते हैं। अजवाइन में मौजूद गामा टेरेपेन peptic ulcer, डायबिटीज, blood pressure और कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करता है। अब आपको इसे कैसे उपयोग करना है उसके बारे में जानें। आपको एक गिलास गुनगुना पानी लेना है और उसमें आधा चम्मच अजवाइन डालनी है। इसे आपको खाने के 5 से 15 मिनट बाद लेना है। दिन में एक ही समय इसका उपयोग करें, यानी आप इसे सुबह के नाश्ते के बाद, दोपहर के खाने के बाद या रात के खाने के बाद ले सकते हैं। अजवाइन का नियमित सेवन करने से आपकी गैस की समस्या खत्म हो जाएगी और पाचन तंत्र मजबूत होगा। इसके बाद आचार्य गुरु उस युवक से कहते हैं कि दूसरी चीज जो आपको इस्तेमाल करनी है वह है जीरा। मित्रों, जीरा बहुत ही लाभकारी होता है। इसमें कई प्रकार के प्राकृतिक तेल होते हैं जो पाचन तंत्र को मजबूत करते हैं और गैस की समस्याओं से राहत दिलाते हैं। इसलिए आपको जीरे का पानी इस्तेमाल करना चाहिए। यह आपके शरीर को अंदर से साफ करता है, हानिकारक तत्वों और बैक्टीरिया को बाहर निकालता है और रक्त को शुद्ध करता है। इसके अलावा यह आपकी इम्यूनिटी को भी मजबूत करता है और पेट के लिए बहुत लाभकारी होता है। जिन लोगों का पाचन कमजोर है और पेट संबंधित समस्याएं जैसे गैस, अपच, कब्ज और ब्लोटिंग से परेशान रहते हैं, उनके लिए जीरे का पानी रामबाण का कार्य करता है। अगर आप भोजन के 15 मिनट बाद इसका सेवन करते हैं तो यह बेहतर पाचन में मदद करता है और पेट को स्वस्थ रखता है। मित्रों, इसके सेवन से सिर्फ आपके पाचन में ही सुधार नहीं होता है, बल्कि मेटाबॉलिज्म में भी सुधार होता है, जिससे आप तेजी से कैलोरी बर्न कर पाते हैं। यह शरीर में जमा चर्बी को कम करने में भी मदद करता है और आपकी वेट लॉस जर्नी में तेजी लाता है। इसके अलावा दोस्तों, शरीर में टॉक्सिन्स को बाहर और रक्त को शुद्ध कर त्वचा संबंधित कई समस्याओं को दूर करने में मदद करता है। इससे कील मुहासे और एलर्जी आदि से छुटकारा मिलता है, साथ ही त्वचा में निखार भी आता है। फिर दोस्तों, आचार्य गुरु उस युवक से कहते हैं, इसको बनाने के लिए आपको एक गिलास में पानी लेना है और उसके अंदर आपको एक छोर चम्मच जीरे की डाल देनी है। इसके बाद में आप इसको आग पर रखिए और इसे उबलने दीजिए। आप इसे करीबन पाँच से सात मिनट के लिए उबालिए। इसके बाद आप इसको छलनी की सहायता से छानकर एक दूसरे गिलास में रख लीजिए और फिर इस पानी को आपको दिन में दो बार इस्तेमाल करना है। मित्रों, आपको एक समय तो आपको दोपहर का खाना खाने के बाद में इस्तेमाल करना है और एक आपको रात्रि का खाना खाने के बाद इस्तेमाल करना है। आपको इस पानी को खाना खाने के 10 मिनट के बाद में ही इस्तेमाल करना है। दोस्तों, जीरा आपकी गैस की समस्याओं के लिए बहुत ही अच्छी चीज है। आप इसे दो समय इस्तेमाल कीजिए, जिससे इसके अंदर जो प्राकृतिक तेल होता है वह पूरी मात्रा में मिले और गैस की समस्याओं को बिल्कुल खत्म कर दे। फिर भक्तों, आचार्य गुरु उस युवक से कहते हैं कि बेटा, इसके बाद जो आपको तीसरी चीज इस्तेमाल करनी है वह है हींग। दोस्तों, हींग एंटी फेकलेट होती है। इसका मतलब है कि यह हमारे पेट के अंदर जितनी भी अतिरिक्त गैस होती है उन्हें बाहर निकालने में मदद करती है। अगर हम आयुर्वेद की बात करें तो यह हमारे शरीर के अंदर वात दोष को नियंत्रित करती है और गैस भी एक तरह का वात दोष है। इसीलिए अगर आप हींग का इस्तेमाल करते हैं तो उसकी वजह से आपको गैस की समस्याएं बिल्कुल खत्म हो जाएंगी। इसके अलावा हींग ब्लड प्रेशर को कम करती है। हींग में ऐसे कंपाउंड पाए जाते हैं जो ब्लड के रूप में काम करते हैं। इसके अलावा यह ब्लड प्रेशर को कम करने और दिल को स्वस्थ बनाने में भी मदद करती है। हींग अपने एंटी इंफ्लेमेटरी, एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुणों के कारण अस्थमा और अन्य सांस से संबंधित परेशानियों जैसे ब्रोंकाइटिस और सूखी खांसी से भी राहत दिलाती है।
इसके अलावा पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द से भी राहत दिलाने में मदद करती है, क्योंकि इसमें नेचुरल ब्लड थिनिंग कंपाउंड पाए जाते हैं। हींग शरीर के किसी भी हिस्से में बाधा डाले बिना ब्लड सर्कुलेशन को सही ढंग से फ्लो करने में मदद करती है, जिससे पीरियड्स के दौरान होने वाली पीठ और निचले हिस्से के दर्द को कम किया जा सकता है। हींग में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो ब्लड वेसल्स की सूजन को कम करते हैं, जिससे सिर दर्द में राहत मिलती है। एक गिलास गर्म पानी में एक चुटकी हींग मिलाकर दिन में कई बार पीने से सिर दर्द में आराम मिलता है। हींग एक नेचुरल लैक्सेटिव के रूप में भी काम करती है, जो पेट फूलने, सूजन और अन्य पाचन संबंधित परेशानियों को कम करने में मदद करती है। इसके लिए आपको एक गिलास गुनगुना पानी लेना है और उसमें आधा चम्मच हींग मिलाकर तुरंत पी लेना है। इसके पीने से पेट फूलना बंद हो जाएगा और गैस बनना बिल्कुल खत्म हो जाएगी। आचार्य गुरु उस युवक से कहते हैं कि चौथी महत्वपूर्ण चीज अदरक है। अदरक पोषक तत्वों का खजाना होती है। यह स्वादिष्ट होने के साथ साथ सेहत के लिए भी बहुत लाभकारी है। आयुर्वेद में इसका इस्तेमाल दवा बनाने के लिए भी किया जाता है और हमारे रसोई घर में मसाले के रूप में भी उपयोग किया जाता है। अदरक विटामिन सी, मैग्नीशियम और अन्य खनिजों से भरपूर होती है, जो कई बीमारियों से हमें बचाती है। अदरक के अंदर बहुत ही ज्यादा डाइजेस्टिव प्रॉपर्टीज होती हैं। अदरक हमारे पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है और गैस से छुटकारा दिलाने में सहायक होता है। अदरक में जिंजोरोल नामक पोषक तत्व पाया जाता है, जो पाचन तंत्र और लीवर को मजबूत करता है। यदि आपको गैस की समस्या लंबे समय से हो रही है और आप इसे हमेशा के लिए ठीक करना चाहते हैं तो रोजाना अदरक का पानी पिएं। आचार्य गुरु उस युवक से कहते हैं कि अदरक आपके प्रतिरक्षा तंत्र को भी मजबूत करता है। यदि आपको थकान महसूस होती है तो अपने खाने में अदरक का उपयोग जरूर करें, इससे आपकी थकान जल्दी दूर हो सकती है। अदरक में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो संक्रमण को दूर करने में मदद करते हैं। इसके अलावा अदरक वजन कम करने में भी सहायक होता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण पाचन एंजाइमों के उत्पादन को उत्तेजित करते हैं, जिससे कैलोरी बर्न होती है। अदरक का उपयोग खून के संचार को तेज करने के लिए भी किया जाता है। इसमें विटामिन, खनिज और अमीनो एसिड पाए जाते हैं जो हृदय संबंधित समस्याओं की संभावनाओं को कम करने में मदद करते हैं। अदरक धमनियों में वसा को जमा होने से रोकता है, जिससे दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में मदद मिलती है। अदरक का पानी बनाने के लिए एक कप पानी लें, उसमें एक चौथाई छोटी चम्मच कटी हुई अदरक डालें। इन दोनों चीजों को आग पर अच्छी तरह उबाल लें, यानी इसमें तीन से चार बार उबाल आ जाए। इसके बाद इसको छान लें और हल्का गुनगुना होने पर दिन में दो बार सेवन करें। एक बार दोपहर के खाने के बाद और एक बार रात के खाने के दस मिनट बाद। अदरक का पानी गैस की समस्याओं के लिए बहुत अच्छी औषधि है और इसे रोजाना पीने से कोई नुकसान नहीं होता। मित्रों, आज की इस प्राचीन आयुर्वेदिक जानकारी से आपको कैसे लाभ हुआ, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।